सो हेलो गाइज माइनेम इस रोहान और आप देख रहे हैं मैं यूट्यूब चैनल वई वाइल तो चले आज गा टॉपिक सुरू करते हैं सो फ्रेंड्स आज में बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरे जो पेट्स फैमिली है उसमें एक नया मेंबर एड़ हुआ है और मैंने इसका नाम राखा है पीको तो यह पीको जो है यह एक इंडियन रिंगनेक पैरेट है मुझे पता है आप क्या सोच रहे है मुझे भी पता है य कि यो पीजिस है यह इंडिया में पर देखे फ्रेंडंज्च लिगन हो या ना हो गशाने व्रूव्मेंट ने ने तो रूट पर पर अच्छीए तरह का एंडियान शीजिस को आपको पर भी नहीं सकते है और इसका बीजनेस वकोश कर सकते करसे देखेए गर्मेंट जब य इधर उधर देखेंगे तो आपके पड़ोस में भी या फिर आपके किसी रिष्टेदार के घर में भी आपको रिंगनेक पैरेट है या फिर एलेक्जंडराइन पैरेट है ये मिल जाएगा तो उनको क्या पूलिस ने पकड़ लिया मेरे यहां तो मेने लोकल में तो ऐसे करना सुरू कर देता हो मतलब जो लोग इसको भरी क्वांटिटी में पकड़के या फिर कहीं से उठा के एगा जब शेल करते तब गौर्मेंट मतलब पूलिस उस लोगों को पकड़के उनको जेल में देते है तो इससे क्या पता जलता है डीमांड तो इनका है इसलिए होता है मतलब सरकार ने रूल बना के छोड़ दिया और इसको केशी तरह किसे भी एपलाई नहीं किया तो इसमें थोड़ा सा प्रॉबलेम है और देखिए अगर आप देखिए आप बहुत से मार्केट में भी देखे होंगे छोटे-छोटे सीजिन में मतलब जैसे कुछ दि के अंदर उस होल में यह लोग ब्रीड करते है और चार से पाच या फिर तीन इस तरह का बच्चे निकलते है तो बहुत से लोग क्या करते है उन बच्चों को पक छोटे एज में ही पकड़के उसके बाद उनको सेल करते है और इनका डिमांड बहुत सालों से ही रहता है मतल अब लोगी थोरे थोरे पैसे कमाने के लिए इन सब का सेलिंग करते ही है तो इसलिए हाँ यह गलत तो है औवियसली क्योंकि नेचर से इनके पेरेंट से इनको एकदम से आलग कर देना और इस तरह के से आर बहुत सब क्या होता है कि इनको लोग एक करके रख लेते हैं पर इनको ब्रीड नहीं करते हैं मतलब एक होते हैं किसी के घर में है उन्होंने एक या दो खरी लिया चेक छोटे से केज में रख दिया इन सारे कारण के लिए इनका आबादी धीरे-धीरे जो वाइल्ड में है कम होते जा रहा है पर गवर्मेंट ने जो रूल बना दिया उनक जो जो मुर्में को खरी सेलिंग होता यह होता भी है और महुत लोग रखतेहएं उनके उपर किसी तरह का प्रोलेम नहीं था आथा और जो लो इचतेल उनको प्रोब्लेम आ जाता इनको रखके चोटे से केज में इनका लाइप पुरा बरबाद नहीं किया जाता तब बहुत से ब्रीडर रहते हैं बड़े-बड़े पाकिस्तानी या फिर बंगलादेस में भी आप देखेंगे बहुत से ब्रीडर है जो यह सारे इंडियान डिंगनेक पैरेट अलेक्जंडर इस तरह का बहुत से स्पीसिस होते हैं यह इन स्पीसिस का ब्रीड करते हैं और उनका अच्छा दाम भी मिलता है और वाइल में तो जो है तो वह ही क्योंकि जगबागर आप किसी एक टेम बड्स का ब्रीड करके उसका जो बच्चे निकलेंगे तो उसमें एग्रेशन भी कम रहता है और वाइलनेस भी करते हैं इसलिए उनका डिमांड भी अच्छा रहता है नेचर के साथ इसका बहुत ही अच्छा बांदिंग मन के टा अीट झतना रहता है है और जिनको चाहिए बोलो ब्रीड भी करता है पर हमारे इंडिया में के ऐसा नहीं है यहां पर इसको पूरी तरके से बैंड कर दिया पर ऐसा भी नहीं कि एकदम इसको स्ट्रिक्ली सब फॉलो भी करता है क्योंकि इसका सेल तो हर साली होता है यहां फिर आपको मिलेगा कैसे और देखिए अगर कोई नहीं खरीटता तो फिर अलग बाद थी पर इसका डिमांड तो अब्यसली रहता है आपके भी घर में हो सकते है किसी ने कभी ने कभी आपने हो सकते है रिंग ने कपैरेट पाला होगा यहां फिर आपके परोस में भी आपने देखा होगा तो फिर पर जब उन्होंने उसको हम उसके नेट से निकाल लिया तो इसका मतलब उसका लाइब तो तब भी खतम हो गया मतलब अब तो वह अके लिए जी नहीं सकते है किसी के घर में जाएके जाएंगे यहां फिर अगर कोई नहीं खारीडा तो एंड में क्या होगा एक इतने सारे गळले अगर आपके पास experience or knowledge है इनको कैसे रहते हैं आप उसके बाद में इनको release कर सकते हैं और यहां पिर अगर आपके area में कोई ऐसा जगा है जहां पर हो सकते इनको अच्छी तरी से care किया जाता है यहां फिर इनको रेस्क्यू किया जाता है तो उनको भी जो है उच्छा उसका तो उसने मल 국 पूछा ये कहां से उसने बुला तुझे क्या चाहिए मैंने बोला मुझे मुझे चाहिए थैक मेरे socioमेद ब्रेगा तो मैं जब घीक लिए तो देखा कि एक पीछे वल इनसान तो उसके पास एक बॉक्स के अंदर दो से तीन बच्चे थे तो दो बच्चे उसने पहले से ही दो बच्चे को सेल कर रखा था और ये एक बच्चा आखरी था जो मेरे कजन ब्रदर ने पहले से बोलके रखा था इसलिए उसने रख दिया था तो मेरे कजन बतले ले तुझे अगर लेना है तो ले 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 तो उसके बाद मैंने इसको ले के आ गया तो देखिए उसने कब किया था उसके घर में पेड़ था तो उसके पेड़ के जो होल था उस होल में यह इस बर्ड ने ब्रीडिंग किया था तो अब उसने क्या कि उस पेड़ को काट दिया तो अब जो इसको रख लेना ही अच्छा बात है क्योंकि अगर देखिए हो सकते हैं को आने एक्सपरियेंस या फिर हो सकते हैं जिसके पास नोलज नहीं ऐसे किसी के घर में जाएगा एक दो महीं न रहेगा उसको और मर जाएगा देखिए यह जो पैरेट होता है इसका लाइस से बहुत ह मर जाते हैं तो इसलिए मैंने सोचा मैंने तो पहले से बहुत सारे पैरेट रखा था और बढरे पैरेट का भी थौरा सा एक्सपरियेंस करना था तो अगर मिली रहा था और यह बेचारा था जो यह इसको तो बैसे ही कोई ना कोई ले जाता तो मेरे ब्रदर ने जब बोला इसको ले जाओ, तो मैंने भी भीना और कुछ सोचे मैने इसको ले लिया, तो अब ये बहुती अच्छा था, ये बहुती दुगला पतला सा और भुहती डरादारा था, मैंने जब इसको खाने वाला थेली, मतलब जो इसका स्टolमाग होता है, वो जब चेक किया, देखे एक दो थोरी देस पीला या रो स मैं और घर मीर घुन थे रहे था और फूमा रहा था तो पहले जब मैं वारेस पानी खिलने से are accaporative और खड़ नहीं हो रहा था तो इसके बाद मैंने जो थे तभी दिर भाद मैंने नियो ठी ब्रादर को ही बोला मुझे नियो पेप्त्टीन लाके तो उसके लाकता टीन मुझे उचन लाके दिया किंगी यह ईह देखिए जो पर्थ्け अपनी मामी के पेट शाया मुझे मामे चल इस पर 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 अच्छा मदद मिलता है तो कि आप जो खिला रहे हो वह तो नेचर में इसली नहीं मिलता था वह तो ज्यादा तो सीड्स ही खाते है तो मैंने क्या कि जो चने का सत्तु होता है सत्तु लिया और उसको अंदर नियोफिटीन एड़ करके उसको पहले खिला दिया तो पहले पहले तो ज्यादातार बार्ट्जी अगर आप नॉर्मली किसी कॉक्टेल बजी यह पी लाबड़् किसी का भी अगर बच्चा आप कि यहीं सिसे खाना है तब ऐसा नहीं करेगा तो इस तरीके से मैंने थोड़ा-फोड़ा उसको खिलाया तो इस तरह से खिलाने से क्या हुआ उसको थोड़ा-थोड़ा मेरे उपार डर कम हो गया तो आप देख सकते हैं कैसे यह मेरे हाथ के उपर आ रहा यह बिल्लुकु भी अब यह इसा नहीं करता आप बहुत आप अच्छी तरीकसे खाता भी है और किसी तरह का प्रोब्लेम भी नहीं करता तो इसी तरगे से मैं इसको छोटे से टोखरी है उस टोखरी के अंदर जो पैडि होता है उस पैडि को निकलने लेके बादु का श्ट्रो बंचता है उस ट्रो को डाल के छोटा सा नेश्ट बाना के रखाए और यह अगर नहीं हो सके तो आप इसके अंदर की जो कोकोनट का जो बाहर का जो लेयर होता है उसको भी बारी करके आप इसको दे सकते हो या फिर उडेन का पीस इस तरह किसी भी इसको आप दे सकते हो पर सबस्ट्रेट देना बहुत ही ज़्यादा जरू है कि आप देखेंगे नॉर्माली अगर किसी फ्लैट सर्फेस पर इतने छोटे बच्चे को आप स्टैंड कराएंगे तो देखना उसका पैर जो है वह बाहर की तरफ जाने लगेगा तो इससे क्या लेक बेंडिंग का भी प्रोब्लेम आ सकता है इसके कारण इन फ्यूचर में जाके आपका बर्ड स्टिक से खड़ा नहीं हो पाएगा अच्छी तरीके से चलने ही पाएगा उली या फिर पैर तेड़ा हो जाएगा बहुत ताइका प्रोब्लेम आ सकता है इसलिए सब्स्ट तरीके से हीट प्रोबफाइट करना भहुत ज्यादा ज़रू है पर यह जो टाइम है इस टाइम में रिंगनेक का सीजन है मतलब इस टाइम इस तो अगर आप अच्छी तरीके से रखना चाहिए तो इनके लिए अपना हीटिंग बल देने के लिए जरूबत नहीं है क्योंक तो आपको क्या करना है इसको डाइरेक्ट खुली हवा में या फिर फैन के नीचे नहीं रखना यूदि इसको प्रोब्लेम आ सकते हैं अगर ज्यादा बॉड़ी ठंडा हो जाएगा तो डाइजेशन नहीं होगा तो इसके मतलब उसको प्रोब्लेम आएगा इसलिए इस पात क साथ से आठ के अंदर जब रॉसनी जब निकलती है तो उस टाइम मैं बाद्स को थोरी देर के लिए उसको धूप में रखता हूं क्यूंकि देखिए अभी इसका ग्रोफ स्टेज है अगर आप इसको अच्छी तरी की से सानलाइट लगाएंगे तो इसमें क्या होगा विट कि यह एक वाद करके मतलड़ियुंप खाना देता हूं तो यह क्यांस हेमीन शप्लीमений को एब्श॑ ने में और करने में श्रौन करने में हम अर्ब भी बहुत सारे स्ब्सक्राइश को करता है इसलिए सथे जो सनलाइट योंक्यों जन देमार्झ सपन्तमरा मिनिट 0じゃ तो देखिए यह था हमार आज का वीडियो मैंने जितना मेरा पास नॉलेज था बड्स को रखने के लिए मैंने वो नॉलेज आपको स्यार किया और एक बाद बोल देना चाहता हूँ यह छोटे बड्स है इनको कभी किसी तरीके का मिल्क मतलब मिल्क सब्टेंट सब्स्टेंट यह अच्छा नहीं है बड्स के लिए तो आप अगर हो सके तो किसी तरह का हैंट फिन फोर्मोला भी ले सकता है और यहां फिर ड्यान वक्षि कर सकते हैं उसके साथ ही आप calcium vitamin का supplement add करके तो यह था हमार आज का वीडियो किसी next वीडियो में यह male है या female यह बात मैं बता देता हूँ यह male है तो यह मैंने इसको कैसे identify कि कि एक male है तो मैं किसी और दिन बताऊंगा कि जो रिंग नेक परेट होता है इनमें male और female का difference क्या होता है तो अगर आपको किसी नए topic पर वीडियो चाहिए तो प्लीज मुझे बता सकते हैं और इसका नाम पीको कैसा लागा तो भो भी मुझे comment करके बताईए तो मिलते हैं एक